यस, ओके। सबसे पहला इसमें यही है कि जो मर्क्यूरिक एसीटेट है इसमें ऑक्सी मर्क्यूरेशन डी मर्क्यूरेशन में, ठीक है, तो जो पहली स्टेप है कौन सी, ऑक्सी मर्क्यूरेशन, उसमें जो मर्क्यूरिक एसीटेट है, है ना, वो, वो उसका, आ, जो डिसोसिएशन होने के बाद में ये जो फॉर्म है जिसमें मर्क्यूरी पे पॉजिटिव चार्ज है, ये एज ए इलेक्ट्रोफाइल की तरह ऐड होता है, किस पे, डबल बॉन्ड पे, ठीक है। और दूसरे जो कार्बन, अ, डबल बॉन्ड का जो दूसरा कार्बन है उस पे OH अटैच होता है। तो अब ये देखते हैं पहली स्टेप क्या होती है, सेकंड स्टेप क्या होती है। आप इसको H G O A C plus को अच्छी तरह से पहचान लेना। अब हम पहली स्टेप करने जा रहे हैं। सपोज हमने कोई भी रिएजेंट, अ, एल्कीन लिया, हमने एल्कीन लिया C H three single bond C H double bond C H two, ये हमारा अनसिमेट्रिकल एल्कीन है और हमें ये भी पता लग जाएगा कि प्रोडक्ट मार्कोनिकोव रूल के अकॉर्डिंग बनता है या नहीं बनता है, ठीक है। तो अब सबसे पहली स्टेप में क्या होगा, पहली स्टेप में हम लिखेंगे यहाँ पर H G O A C two और लिखेंगे एच टू ओ, ठीक है। ये पहली स्टेप है भाई, इसको बोलते हैं ऑक्सीमर्क्यूरेशन। ऑक्सीमर्क्यूरेशन में क्या होगा, अब C H three C H single bond में कन्वर्ट हो गया सी एच टू, ये लो भाई। अब मुझे ये बताओ कि ये जो पॉजिटिव चार्ज वाला है, ये जो एच जी पे पॉजिटिव चार्ज है, मर्क्यूरी, मर्क्यूरिक एसीटेट ये स्पीसीज बनाता है जो इलेक्ट्रोफाइल की तरह वर्क करती है, इसको हम यहाँ लिख लेते हैं H G plus O A C, है ना। ये बताओ ये कौन से कार्बन पे अटैक करनी चाहिए, मार्कोनिकोव ने क्या कहा है, कौन से कार्बन पे जानी चाहिए ये बताओ, बताओ भाई, ये कौन से कार्बन पे जानी चाहिए?
Sir C H sir C H two.
ये सी एच टू पे जानी चाहिए, सी एच टू पे जानी चाहिए, क्योंकि मार्कोनिकोव का जो रू-, जो रूल है वो एकदम साफ है। वो क्या कहता है कि जो एडेनम, एडेनम जो होता है ना, उसका पॉजिटिव पार्ट, मतलब पॉजिटिव पार्ट उस कार्बन पे जाता है जिसपे हाइड्रोजन पहले से ज्यादा है, ठीक है। यदि एच एक्स का एडिशन करोगे तो एच पॉजिटिव पार्ट हो गया, तो वो वहाँ जाएगा जहाँ हाइड्रोजन पहले से ज्यादा है। तो स्टेटमेंट ये भी बोल सकते हैं कि एडेनम का पॉजिटिव पार्ट उस कार्बन पे जाता है जिसपे, जिसपे कार्बन, अ, हाइड्रोजन पहले से ज्यादा होते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर हमारे पास ये दो हाइड्रोजन है, है ना, ये दो डबल बॉन्ड के हाइड्रोजन है, उसमें जिसपे मैंने अभी स्टार ड्रॉ किया है उस पे हाइड्रोजन ज्यादा है, तो इस पे जाएगा ये पॉजिटिव पार्ट, कौन सा, H G plus O A C, और H G plus O A C यहाँ अटैच होगा, ठीक है। तो फिर ओ एच कहाँ अटैच होगा, यहाँ अटैच होगा। तो ये पहली स्टेप है जो है ऑक्सीमर्क्यूरेशन, इसमें मर्क्यूरी और OH ग्रुप ऐड हो रहा है इसलिए डबल बॉन्ड पे, इसलिए इसको बोलते हैं ऑक्सी। ऑक्सी किस लिए, ये जो OH अटैच हो रहा है उसकी वजह से, और मर्क्यूरी अटैच हो रहा है दूसरे कार्बन पे, इसलिए उसको बोलते हैं मर्क्यूरेशन। तो ये हो गया ऑक्सीमर्क्यूरेशन, ठीक है। तो ये पहली स्टेप है जिसमें मर्क्यूरी ऐड हो गया किस पे, किस पे, कार्बन कार्बन डबल बॉन्ड पे, और इसको बोलते हैं ऑर्गेनो, ऑर्गेनो मर्क्यूरियल मर्क्यूरियल अल्कोहल। क्या बन गया भाई? ऑर्गेनो मर्क्यूरियल अल्कोहल बन गया। पहली स्टेप हो गई पूरी, ठीक है, जिसको बोलते हैं ऑक्सीमर्क्यूरेशन। अब सेकंड स्टेप में क्या है भाई, नाम बताना सेकंड स्टेप का, बोलो सेकंड स्टेप का क्या नाम है?
Demercuration. Demercuration.
डी डीमर्क्यूरेशन का मतलब तो समझ गए होंगे कि मरकरी हम लोग क्या करेंगे, रिमूव करेंगे, है ना।
Demercuration.
तो मरकरी रिमूव कैसे करेंगे, हम लोग कराएँगे एक हमारा रिड्यूसिंग एजेंट है, उससे हम लोग रिडक्शन कराएँगे, वो है हमारा NaBH4, सोडियम बोरोहाइड्राइड, ठीक है। इससे हम रिडक्शन कराएँगे और ये हाइड-, जो एक हाइड्रोजन आ, दे देगा किसको, ऑर्गेनोमर्क्यूरियल अल्कोहल को एक हाइड्रोजन दे देगा, और वो हाइड्रोजन क्या करेगा, रिप्लेस कर देगा पूरे मरकरी को, मरकरी को रिप्लेस कर देगा वो हाइड्रोजन। तो फाइनल स्ट्रक्चर क्या आई, सी एच थ्री, देखो सी एच यहाँ पर ओ एच है पहले से, यहाँ हमने कुछ ही नहीं किया, और रिड्यूसिंग एजेंट ने पूरे मर्क्यूरिक एसिटेट ग्रुप को डिस्प्लेस करके वहाँ ऐड कर दिया हाइड्रोजन। क्या बन गया, अल्कोहल। अल्कोहल बन गया जिसका नाम है टू प्रोपेनॉल। और मुझे जरा देख के बताना, ये जो प्रोडक्ट है ये अकॉर्डिंग टू मार्कोनिकोव रूल है या ऑपोजिट टू मार्कोनिकोव रूल है, बताओ भाई।
According
मार्कोनिक, यस यस, ये क्या है, मार्कोनिकोव्स प्रोडक्ट है ये, ठीक है, ये है मार्कोनिकोव्स प्रोडक्ट, यानी कि मार्कोनिकोव रूल के अकॉर्डिंग प्रोडक्ट बन रहा है, ठीक है। लेकिन ये रिएक्शन यहाँ पर बहुत ज्यादा काम आती है, है ना। तो आप लोगों ने लिखा, आप लोगों ने ये स्टेटमेंट, ये रिएक्शन लिख ली होगी, है ना। और अब हम लगाते हैं पहले स्टेप में क्या होता है भाई, बताओ फर्स्ट स्टेप में क्या होता है? हम्म, फर्स्ट स्टेप में क्या होता है, एडिशन होता है, है ना, किसका, addition of OH minus and Hg OAC, Hg पे प्लस, और ये बिहेव करता है इलेक्ट्रोफाइल का, ठीक है। इसका एडिशन होता है to the carbon carbon double bond, इतना याद रहेगा, ओके। और उसमें भी एक खास बात है, उसमें भी एक खास बात है, ये जो एडिशन है ये कैसे होगा, ये एज पर मार्कोनिकोव्स रूल होगा। कैसे होगा, एज पर मार्कोनिकोव्स रूल। अच्छा, मार्कोनिकोव रूल क्या कहता है कि पॉजिटिव पार्ट कहाँ जाता है, जहाँ पर हाइड्रोजन पहले से ज्यादा हो, ठीक है। तो ये एज पर मार्कोनिकोव रूल है। सेकंड स्टेप में क्या हुआ भाई, अच्छा इस, इसको क्या बोलते हैं, ऑक्सीमर्क्यूरेशन बोलते हैं, ठीक है। सेकंड स्टेप बोलो क्या करवाया हमने, हमारे पास कौन आया, डीमर्क्यूरेशन।
demercuration.
डीमर्क्यूरेशन कराया यानी कि रिमूवल ऑफ मर्करी। किसने करवाया, NaBH4, एक रिड्यूसिंग एजेंट है, बहुत अच्छा रिड्यूसिंग एजेंट है, सोडियम बोरोहाइड्राइड इसका नाम है, ठीक है। और सोडियम बोरोहाइड्राइड क्या है, ये रिड्यूस कर देता है, रिड्यूसेज किसको, ऑर्गेनो मर्क्यूरियल ऑर्गेनो मर्क्यूरियल अल्कोहल को, ठीक है, है ना। और उसको दूसरे वर्ड्स में क्या बोल सकते हैं, that is replaces, replaces H G या mercury, mercury by H, hydrogen से उसको मर्क्यूरी वाला जो ग्रुप है एच जी ओ ए सी उसको डिस्प्लेस कर देता है, ठीक है। इसीलिए इसको बोल, क्या बोलते हैं, डीमर्क्यूरेशन। ये रिमूवल ऑफ मर्क्यूरी हो गया ना, इसलिए डीमर्क्यूरेशन, ठीक है। तो ये इसकी सेकंड स्टेप है, है ना। तो इस तरह से हमें मार्कोनिकोव के अकॉर्डिंग प्रोडक्ट मिल गया। अब इस रिएक्शन का बहुत अच्छा, इस रिएक्शन के काफी ज्यादा फायदे हैं, है ना, किसके कंपैरिजन में, जो हमने एसिडिक हाइड्रोलाई-, एसिडिक, अ, अ, एसिड कैटेलाइज्ड हाइड्रेशन किया है ना, सबसे पहला मेथड है ना, उसके कंपैरिजन में काफी ज्यादा इसके बेनिफिट्स हैं। उसमें भी मार्कोनिकोव रूल बन रहा है, मार्कोनिकोव रूल, अ, मार्कोनिकोव प्रोडक्ट आता है, ध्यान है ना आपको भाई। ये जो मेथड है एसिड कैटेलाइज्ड हाइड्रेशन, उसमें भी कौन, कौन सा प्रोडक्ट बनता है, मार्कोनिकोव। तीन मेथड हम देख चुके हैं, अब आपकी स्क्रीन पे है एसिड कैटेलाइज्ड हाइड्रेशन, इसमें मार्कोनिकोव प्रोडक्ट बनता है, लेकिन इसकी क्या खास बात है, इसका निगेटिव पॉइंट है रिवर्सिबल होती है ये रिएक्शन, और यहाँ पर कार्बोकैटायन इंटरमीडिएट बनता है, इसलिए किसकी पॉसिबिलिटी है, रीअरेंजमेंट प्रोडक्ट की भी पॉसिबिलिटी है, ठीक है। अगला हमने क्या लिया, अगला हमने हाइड्रोबोरेशन ऑक्सीडेशन लिया, ये एंटी मार्कोनिकोव प्रोडक्ट देता है, ठीक है। तो इससे तो कंपैरिजन होगा नहीं। तो हमारे पास यहाँ पर मार्कोनिकोव प्रोडक्ट देने वाली दो रिएक्शन है, कौन कौन सी रिएक्शन है बताना जरा, बोलो। मार्कोनिकोव प्रोडक्ट देने वाली दो रिएक्शन है, कौन कौन सी रिएक्शन है, एक तो acid catalysed, acid catalysed hydration, सही बात है ना, ओके। एक कौन सी है, ऑक्सीमर्क्यूरेशन और डीमर्क्यूरेशन, ठीक है। ये दोनों कौन सी देती है, product as per Markovnikov's rule, ठीक है। इनमें से बेस्ट मेथड कौन सा है, बेस्ट मेथड है ये नीचे वाला ऑक्सीडेशन, अ, क्या बोलते हैं, ऑक्सीमर्क्यूरेशन डीमर्क्यूरेशन। क्यों भाई ये बेस्ट क्यों है, सबसे पहला पॉइंट है ना, सबसे पहला पॉइंट, इनको क्या बोलते हैं, कॉन्स और प्रोज, तो क्या बोलेंगे इसको बताओ जरा, प्रोज बोलेंगे ना इनको, है ना, प्रोज ऑफ ऑक्सीडेशन।
क्या सर?
हम्म, जो प्लस पॉइंट होते हैं किसके, किसी भी चीज के, उसको प्रोज बोलते हैं या कॉन्स बोलते हैं,
प्रोस बोलते हैं।
प्रोज
प्रोज बोलते हैं।
रोज
तो, तो
बोलते हैं।
रोज बोल।
pros, pros of oxidation, uh, sorry, uh, oxymercuration, ऑक्सीमर्क्यूरेशन और डीमर्क्यूरेशन, ठीक है। इसके प्रोज है भाई, क्या क्या प्रोज है? नंबर वन, नंबर वन, एक तो क्या, ये रिवर्सिबल रिएक्शन नहीं है, वो रिवर्सिबल रिएक्शन थी, है ना, तो उसमें हमें एच टू ओ का अमाउंट है वो एक्सेस में रखना पड़ता है ताकि प्रोडक्ट हमें अल्कोहल कंटिन्यूअसली मिलता रहे, है ना। तो और कई स्पेशल, कई ऐसी एल्किन भी होती है जिसमें उसमें प्रोडक्ट का अमाउंट अच्छा नहीं मिलता है। तो इसका एक तो प्रोज क्या है, नो रिवर्सिबल रिएक्शन, ये रिएक्शन रिवर्सिबल नहीं है। दूसरा क्या है खास बात है भाई इसकी, इसमें कार्बोकैटायन नहीं बन रहा इसलिए रीअरेंज प्रोडक्ट भी नहीं बनता है, नो रीअरेंज्ड प्रोडक्ट, ये लो भाई कोई रीअरेंज प्रोडक्ट भी नहीं है हमारे पास यहाँ पर। और, और उसमें क्या चाहिए, कॉन्सेंट्रेटेड एच टू एस ओ फोर चाहिए क्या, हम्म पता ना जरा, एसिड कॉन्सेंट्रेट, कॉन्सेंट्रेट चाहिए इसमें, इसमें तो ऐसा कुछ चाहिए नहीं, है ना।
H two S O four.
तो इसकी ये भी खास बात हो गई कि takes place, takes place under milder condition, ये लो माइल्डर कंडीशन चाहिए इनको, कोई स्ट्रॉन्ग रिएजेंट नहीं चाहिए, ठीक है, ये भी इसकी खास बात हो गई। और इसके क्या क्या प्लस पॉइंट हो गए, और इसके एक और प्लस पॉइंट है, बताना जरा वो कौन सा है। हम्म, कई बार क्या होती है कि एल्कीन्स इस तरह की होती है जो, आ, आ, क्या बोलते हैं, हाइड्रेशन रिएक्शन शो नहीं करती है, है ना, तो उस केस में भी ये काफी ज्यादा यूजफुल होता है, ठीक है। तो इस तरह से ये तीन इसके प्रोज हैं, है ना, ठीक है, ठीक है। यहाँ पर लिख सकते हैं works with many alkenes, many alkenes which do not undergo direct hydration. ये लो भाई, जिन जो डायरेक्ट हाइड्रेशन नहीं देती है ऐसी एल्कीन में भी ये वर्क, ये मेथड है वो अच्छा वर्क करता है। तो हमने एल्कीन से बनाने के कितने मेथड देखे बताओ ना जरा, बोलो। हम्म, कितने मेथड देखे भाई? तीन, तीन मेथड, तीन मेथड हमने देख लिए, है ना।
तीन देखेंगे।
अब मैं आपको एक, अ, वो दे रहा हूँ, अ, कंपाउंड दे रहा हूँ, आपको प्रोडक्ट बताने हैं उसमें, ठीक है, तीनों के प्रोडक्ट बताने हैं। ये लो, ये मैंने दिया आपको एक कंपाउंड एमी, और यहाँ भी है एमी, और यहाँ सी एच, यहाँ डबल बॉन्ड सी एच टू। ये हमारे पास एल्कीन है, ठीक है। नंबर वन रिएक्शन हम करा रहे हैं, आ, नंबर वन रिएक्शन तो हम कौन सी कराते हैं, चलो हम ले लेते हैं ऑक्सीमर्क्यूरेशन वाला ही, ठीक है। तो उसमें पहली स्टेप क्या होती है, पहली स्टेप में हमें चाहिए एच जी, O A C whole twice और साथ में चाहिए H2O, ठीक है। और सेकंड स्टेप में हमें क्या चाहिए, N A B H four, right, okay. तो उसका प्रोडक्ट आपको वहाँ लिखना है। इसके अलावा दूसरा लिख देते हैं हम लोग हाइड्रोबोरेशन ऑक्सीडेशन, इसमें भी दो स्टेप हैं। पहली स्टेप में चाहिए हमें बी टू एच सिक्स और डॉट टी एच एफ, ये सॉल्वेंट का काम करता है। सेकंड स्टेप में हम ऑक्सीडेशन कराएँगे किसकी प्रेजेंस में, एच टू ओ टू और ओ एच माइनस की प्रेजेंस में, ठीक है। ये हो गया हाइड्रोबोरेशन ऑक्सीडेशन। और जो फोर्थ स्टेप है वो है, अ, जो थर्ड रिएक्शन है हमारी, वो तो हमारा एसिड कैटेलाइज्ड हाइड्रेशन है, एच टू ओ और ये एसिड, ठीक है। तो इस तरह से आपके सामने तीनों रिएक्शन है। तो आ, बताओ भाई, हम्म, ऑक्सीडेशन मर्क्यूरेशन वाला और ऑक्सी मर्क्यूरेशन डीमर्क्यूरेशन वाला प्रोडक्ट बनाओ, बना सकते हो ना? मार्कोनिकोव के अकॉर्डिंग प्रोडक्ट बनेगा, मार्कोनिकोव के अकॉर्डिंग प्रोडक्ट बनेगा।
Yes sir.
तो प्रोडक्ट हो गया हमारा एमी, देखते जाओ, एमी हो गया एमी। अब मार्कोनिकोव के अकॉर्डिंग कहाँ जाना चाहिए, ओ एच वन पे जाना चाहिए कि टू पे जाना चाहिए, बताओ, कोई भी बता दो।
टू.
वन पे।
नहीं, मार्कोनिकोव ने क्या कहा है,
Two टू पे जाएगा। ओ एच बोले ना sir?
नहीं, O H, O H two पे जाएगा, ओ एच टू पे जाएगा।
O H ओ एच बोला सर, ओ एच टू पे जाएगा।
हाइड्रोजन देखो, मार्कोनिकोव ने सीधा कहा है हाइड्रोजन कहाँ जाएगा, जहाँ हाइड्रोजन ज्यादा हो, ठीक है। तो ये तीनों रिएक्शन है क्या, है तो ये तीनों रिएक्शन वही ना, फाइनली ये तीनों रिएक्शन क्या है, एच टू ओ का एडिशन है डबल बॉन्ड पे, है ना, अल्कोहल बन रहा है एल्कीन से, ठीक है। तो मार्कोनिकोव ने कहा है कि एच वहाँ जाता है जहाँ हाइड्रोजन ज्यादा हो, तो एच जाएगा सी एच टू पे, तो ओ एच जाएगा सी एच पे, राइट। तो ये हो गया आपका प्रोडक्ट, किसके केस में, ऑक्सीमर्क्यूरेशन डीमर्क्यूरेशन वाले केस में ये प्रोडक्ट एज पर एमके के रूल है, ठीक है, है ना।
Yes sir.
ये है प्रोडक्ट एज पर, ये लो भाई, ठीक है। ये आज हैंडराइटिंग ऐसे ही है थोड़ी सी। और अब ये देखो हाइड्रोबोरेशन ऑक्सीडेशन, इसमें एंटी मार्कोनिकोव रूल वाला प्रोडक्ट बनता है, तो इसमें तो आप बना ही सकते हो, इसमें कहाँ दिक्कत है। एंटी मार्कोनिकोव वाला हम बना देते हैं। एंटी मार्कोनिकोव ने कहा है कि ये लो ओ एच अब उल्टी पोजीशन पे जाएगा, हाइड्रोजन वहाँ जाएगा जहाँ हाइड्रोजन कम है, ये लो product as per anti Markovnikov rule, तो ये हो गया एंटी एम के के रूल प्रोडक्ट, ये लो एंटी मार्कोनिकोव प्रोडक्ट, ठीक है। अब उसका क्या हालचाल है, किसका, एसिड कैटेलाइज्ड का, उसमें कार्बोकैटायन बनता है क्या, बताना जरा,
Yes sir.
कार्बोकैटायन बनेगा ना उसमें, तो पहले उसका कार्बोकैटायन बनाते हैं।
Yes sir.
यस, पहले उसका कार्बोकैटायन बनाते हैं। आप लोग भी थोड़ी सी जगह छोड़ के रखिएगा, जिस तरह से मैंने बनाया है उस तरह से कार्बोकैटायन उसमें बनेगा ये, ये देखो उसमें पहले कार्बोकैटायन बनता है, यदि आपको याद आ रहा हो तो उसके दो स्टेप हैं। अब ये कार्बोकैटायन कौन सा है, सेकेंडरी है, सेकेंडरी है, और इसमें रीअरेंजमेंट की पॉसिबिलिटी है क्या, बताना जरा, ये टर्सरी में कन्वर्ट हो सकता है नहीं हो सकता, बोलो।
Yes sir.
ये रीअरेंजमेंट की पॉसिबिलिटी इसकी है, ठीक
Yes sir.
हाँ सर है।
है। जहाँ भी याद रखना, जिस भी रिएक्शन में कार्बोकैटायन इंटरमीडिएट बन रहा है वहाँ पर सबसे पहले उसके बनते ही हमें रीअरेंजमेंट की पॉसिबिलिटी चेक करनी है। तो यहाँ पर रीअरेंजमेंट की पूरी पूरी पॉसिबिलिटी है और वो है वन टू मिथाइल शिफ्ट होगा यहाँ पर, वन टू एमी शिफ्ट, और वन टू एमी शिफ्ट होते ही यहाँ पर आ गया सी एच, यहाँ पर आ गया एमी और यहाँ पर आ गया हमारा सी एच थ्री, ठीक है। ये यहाँ पर भी सी एच थ्री ही होगा, टू नहीं होगा, ओके। तो अब, अब, अब जाकर के प्रोडक्ट बनेगा ओ एच, अब आएगा मैदान में, और अब यहाँ पर एमी, एमी, ओ एच और सी एच, एमी और सी एच थ्री। ये लो भाई, तीनों रिएक्शन में डिफरेंट प्रोडक्ट है, तीनों रिएक्शन में डिफरेंट प्रोडक्ट है। ओ एच की पोजीशन चेक कर लो, है ना, हाइड्रोबोरेशन ऑक्सीडेशन में नंबर वन पे है और मर्क्यूरेशन डीमर्क्यूरेशन वाले में ये नंबर टू पे है और नंबर थ्री कार्बन पे ये किसमें आ गया, किसमें आ गया, हमारा जो एसिड कैटलाइज्ड हाइड्रेशन है उसमें है। तो तीनों रिएक्शन के डिफरेंट प्रोडक्ट हैं, है ना। तो अब आपको याद रखना है, क्या याद रखना है, मार्कोनिकोव प्रोडक्ट किसमें बनता है, बोलो जरा। हम्म, इसमें ये क्या हो गया, यस यस यस, इसमें ये हो गया रीअरेंज्ड प्रोडक्ट है, ये रीअरेंज्ड प्रोडक्ट, ठीक है, ये रीअरेंज्ड प्रोडक्ट है।
Oxymer oxymercuration.
तो तीनों में अलग-अलग प्रोडक्ट है, है ना, तीनों रिएक्शन में अलग-अलग प्रोडक्ट है, है ना। अब आपको कहानी समझ में आ गई होगी। अब हम इसको समराइज भी कर सकते हैं, है ना, बहुत अच्छी तरह से हम इसको समराइज कर सकते हैं, ठीक है। और आपने सारे पॉइंट नोट कर लिए होंगे कि देखो सबसे पहले तो इसमें, आ, इसका बताओ एसिड कैटेलाइज्ड, या फिर हम नाम नहीं लिखेंगे, नाम लिखने में ज्यादा टाइम जाता है। सबसे पहला है एच टू ओ एच। इस मेथड में क्या आता है बताना जरा, प्रोडक्ट क्या होता है, product, Yes, product as per, या सीधा लिखते हैं एम के के प्रोडक्ट, ताकि और भी टाइम थोड़ा सा बच जाए, एम के के प्रोडक्ट।
M K.
लेकिन यहाँ प्रॉब्लम क्या है, रीअरेंज्ड प्रोडक्ट बन सकता है, लेकिन यहाँ पर रीअरेंज्ड, है ना, rearrangement of carbocation is possible. ये लो भाई, ये पॉसिबल है, इसलिए यहाँ पर रीअरेंजमेंट प्रोडक्ट बन सकता है, ठीक है। एक हमने लिया ऑक्सी ये लो, इसका भी रिएजेंट ही लिखते हैं फिर, ठीक है। ये हमने लिया, इसमें नंबर वन स्टेप में क्या आ जाएगा, H G O A C two और एच टू ओ, ये हो गया ऑक्सीमर्क्यूरेशन। सेकंड स्टेप में हमने लिया था एक रिड्यूसिंग रिएजेंट NaBH4, हो गया, ठीक है। ये क्या बनाता है भाई, प्रोडक्ट तो एमके के रूल ही है इसका भी, लेकिन no, no rearrangement of carbo, carbocation तो यहाँ बनता ही नहीं है, है ना। तो कैसे लिखें यहाँ पर, no rearranged product, no rearranged product, ये लो भाई, है ना। और एक तीसरा कौन सा है हमारा, तीसरा कौन सा है, hydroboration oxidation, B two H six, ठीक है। पहली स्टेप में ये आता है मैदान में, दूसरी स्टेप में कौन आता है, एच टू ओ टू और बेसिक मीडियम NaOH, ठीक है। तो बी टू एच सिक्स के साथ एक सोलवेंट होता है जनरली टेट्राहाइड्रोफ्यूरेन THF, ये सोलवेंट है, ठीक है। तो अब इसमें क्या बनता है, इसमें एंटी मार्कोनिकोव प्रोडक्ट बनता है और यहाँ भी नो रीअरेंज्ड प्रोडक्ट, ये लो भाई, इसमें भी रीअरेंजमेंट होने का कोई चांसेस नहीं होता। तो ये हमने इनको समराइज कर लिया कि किसमें मार्कोनिकोव प्रोडक्ट बनता है, किसमें नहीं बनता है, किसमें रीअरेंजमेंट होने की पॉसिबिलिटी है और किसमें नहीं है, ठीक है। तो ये तो हुए हमारे तीनों मेथड एल्किन के। अब हम एल्किन वाले मोड से आ गए हैं बाहर, एल्किन वाले मोड से आ गए हैं बाहर, और अब हमारा major method third after one is from halo alkane, दूसरा फ्रॉम, फ्रॉम एल्किन, और तीसरा अब ले रहे हैं फ्रॉम, फ्रॉम ग्रिग्नार्ड रिएजेंट। चलो भाई ये ले लेते हैं पहले ग्रिग्नार्ड रिएजेंट, ग्रिग्नार्ड रिएजेंट। अच्छा, ग्रिग्नार्ड रिएजेंट के साथ रिएक्शन किसकी, अच्छा ग्रिग्नार्ड रिएजेंट के साथ रिएक्शन तो हम कराते रहेंगे, ठीक है। तो फ्रॉम ग्रिग्नार्ड रिएजेंट हो गया। अब ग्रिग्नार्ड रिएजेंट तो जानते हो ना, फॉर्मूला बताना जरा इसका, हम्म फॉर्मूला बताओ।
R M G X R M G
R M
R M G X.
X
G X, R M G X पिछले ही चैप्टर में, पिछले ही चैप्टर में हमने इसको पढ़ा है।
R M
ये हमारे लिए फेमस सिंथेटिक इंटरमीडिएट है, रिएजेंट है आर एम जी एक्स, और इसकी स्ट्रक्चर भी हमने देखी है। एम जी पे क्या रहेगा बताना जरा, पार्शियल एम जी पे क्या रहेगा,
Positive.
पार्शियल पॉजिटिव, मेटल है ना, मेटल है, मेटल है, इसलिए एम जी के ऊपर तो पार्शियल पॉजिटिव ही रहेगा।
partial positive.
और मेटल के कंपैरिजन में कार्बन की इलेक्ट्रोनिगेटिविटी ज्यादा है तो वहाँ आएगा पार्शियल निगेटिव। तो इस तरह से ये इसकी स्ट्रक्चर है जो हमारे काम आने वाली है, ठीक है। तो अब आरएमजीएक्स से हम लोग क्या बनाने वाले हैं? अल्कोहल। अब ध्यान से देखना भाई कैसे कैसे अल्कोहल बनेगा आरएमजीएक्स की स्ट्रक्चर को ध्यान में रखना, ठीक है। तो सबसे पहले रिएक्शन करा लेते हैं इसकी, reaction with, reaction with carbonyl compounds. ये लो कार्बोनिल कंपाउंड्स। अब कार्बोनिल कंपाउंड्स कौन कौन से होते हैं बताना जरा। हम्म, कार्बोनिल कंपाउंड्स कौन कौन से होते हैं बोलो।
कीटोन और एल्डिहाइड।
यस, कीटोन्स और एल्डिहाइड से हम लोग रिएक्शन करवाएँगे इसकी सबसे पहले। तो कीटोन, आ, किट, चलो चलो एल्डिहाइड से पहले लेते हैं, ठीक है। आप लोग भी क्या याद करोगे, एल्डिहाइड से पहले ले लेते हैं, एक एल्डिहाइड लेते हैं कोई भी, सबसे सिंपलेस्ट एल्डिहाइड बताओ भाई, सबसे सिंपलेस्ट एल्डिहाइड की ये तो सर सबसे ही छोटा होता है, इससे छोटा कुछ नहीं होता, बताओ बोलो।
Methane methanal.
Methanal, methanal, methanal. और एल्डिहाइड्स का जनरल फॉर्मूला होता है ये R C H O, R C H O, जिसको हम लोग कार्बोनिल कंपाउंड्स को इस तरह से लिखते हैं, ये कार्बोनिल ग्रुप है। दोनों जगह जब हाइड्रोजन लगा देते हैं, है ना, तो वो सबसे छोटा एल्डिहाइड है जिसको बोलते हैं मीथेनेल। ये मीथेनेल है। और कॉमन नेम बता सकता है इसका कोई? हम्म, ये अगले चैप्टर में यही आएँगे बार बार, इसलिए इनको पहचान लो अच्छी तरह से। बताओ कॉमन नेम जानते हो क्या इसका? सबने सुना हुआ है, सबने। हम्म, ठीक है, बायोलॉजी वालों ने तो हो सकता है हाथ भी लगाया हो कहीं ना कहीं बायोलॉजी लैब में। ओके, फॉर्मेल्डिहाइड क्या होता है बताना जरा।
फॉर्मेल्डिहाइड।
फॉर्मेल्डिहाइड लिख लो, इसको फॉर्मेल्डिहाइड बोलते हैं। किसको? मीथेनेल को। ये सबसे छोटा एल्डिहाइड है, ठीक है, ये सबसे छोटा एल्डिहाइड है। तो हमने लिया सबसे पहले मीथेनेल, ये लो भाई, ये मैंने बनाया मीथेनेल, ठीक है, ये मैंने बनाया मीथेनेल, ये लो और ये लो, ठीक है, है ना, मीथेनेल बनाया। अब मीथेनेल बनाने के बाद में रिएक्शन किससे कराएँगे इसकी, बताना जरा, आर एम जी एक्स से। आर एम जी एक्स, ये ले लो, आर और एम जी और एक्स, ठीक है, एम जी पे प्लस और आर पे माइनस। इधर सी और ऑक्सीजन पे माइनस किस पे रहेगा बताना जरा, बोलो, माइनस किस पे रहेगा?
आर।
हम्म।